अगर आप भी मेरी तरीके से बिल्कुल बोर हो चुके हैं kitchen में काम करते करते तो आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी सी टिप्स एंड ट्रिक्स लेकर आई हूँ, जिसे देखने के बाद आप यही कहेंगे कि आपने हमें पहले क्यों नहीं बताया, क्योंकि ये है ही इतनी अच्छी। और आपके खाने को मैं कुछ ऐसी टिप्स भी बताऊँगी आपको जो आपके खाने को भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बना देगी और जो आपका काम करने का तरीका है वो भी इसे इसे देखने के बाद बिल्कुल चेंज होने वाला है। क्योंकि आज मैं आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियो लेकर आई हूँ। आज मैं आपके लिए कोई रेसिपी की वीडियो नहीं लेकर आई हूँ। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ से प्लीज़ लाइक एंड शेयर तो ज़रूर कर देना और अगर चैनल पर, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ से प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिएगा फ़र्स्ट टिप एंड ट्रिक की तरफ़ चलते हैं। तो देखिएगा जब हम नॉर्मली भिंडी बनाते हैं ना तो भिंडी ऐसी लगती है बिल्कुल सी सूखी सूखी सी और रूखी रूखी सी। तो आपके घर में ना आप हमेशा ना अजीनोमोटो रखिया, रखे, रखा करिए। तो अजीनोमोटो से क्या होता है, इसके अंदर ना इतना ही ज़्यादा अच्छा सा टेस्ट आ जाता है। जैसे मैगी मसाला डालने के बाद टेस्ट आता है ना तो आप क्यों पैसे खर्च करें मैगी मसाला लाकर? तो आप इस तरीके से नॉर्मली बहुत सस्ता मिल जाता है अजीनोमोटो। थोड़ा सा एक से डेढ़ चम्मच अजीनोमोटो डालिए और भिंडी का स्वाद एकदम नेक्स्ट लेवल का करिए। टिप अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। तो चलिएगा चलते हैं नेक्स्ट टिप एंड ट्रिक की तरफ। तो देखिएगा नॉर्मली ना बहुत से घरों में क्या होता है कि अंडों की क्रेट लेकर आके रख लेते हैं घर में लाकर। तो उसमें क्या होता है, जब हमारे सारे अंडे ख़त्म हो जाते हैं तो लास्ट के ये दो तीन अंडे बचते हैं ना तो ये चिपक जाते हैं इससे। तो इस तरीके से एक कटोरी में पानी लीजिएगा और ये जो होती है ना, ये गत्ते की होती है, तो इस तरीके से आप चाहें तो इसको ना गुनगुना पानी ले सकते हैं। तो गुनगुना पानी डालकर ना इस तरीके से आप इसको बिल्कुल मतलब रख दो से तीन मिनट के लिए ना इसी तरीके से छोड़ देना। तो आप एकदम से जादू देखेंगे कि जो आपका अंडा है ना लास्ट का, ये ऐसा होता है जब हम निकालते हैं ना तो टूट जाता है है ना। तो आप इस तरीके से ना, क्योंकि ये तो बिल्कुल वेस्ट हो जाती है जो लास्ट में बस बचता है ये गत्ता। तो देखिएगा अंडा जो है ना इस तरीके से बिल्कुल अंडा ना बिल्कुल साबुत निकल जाता है इस तरीके से। तो अगर ये अच्छी लगी हो ना ये टिप एंड ट्रिक तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना। चलिएगा चलते हैं नेक्स्ट टिप एंड ट्रिक की तरफ। तो देखिएगा जब हम नॉर्मली ना अंडे उबालते हैं तो क्या होता है, जैसे हमने आठ दस अंडे उबालने के लिए रखे है ना, तो फिर क्या होगा, दो से तीन अंडे तो उसमें फूट जाते हैं, पता ही नहीं चलता कि अंडे कहाँ गायब हो गए। वो पानी में इस तरीके से उबल जाते हैं कि वो सब्जी बनाने लायक बिल्कुल भी नहीं रहते हैं। तो ये देखिएगा मैंने सोलह से सत्रह अंडे लिए हैं और मैं आपको बिल्कुल साबुत ही सोलह से सत्रह अंडे उबाल कर दिखाऊंगी। तो देखिएगा आप इस इस तरीके का ना इस ट्रिक का इस, आ, वो करिएगा मतलब यूज़। तो मैंने ना इसमें डेढ़ चम्मच नमक डाल दिया है इसको उबालते टाइम अंडों को। और अंडों को उबालते वक्त ये ज़रूर ध्यान रखना कि अंडों को ना बिल्कुल खुली आंच पे पकाना है आपको, मतलब इसको ना ढकना नहीं है। तो देखिएगा मैंने ये उबाल लिया है अच्छी तरीके से और इसके अंदर ठंडा पानी डाल लिया है। तो मैं आपको दिखाती हूँ। और ये देखिएगा कि इसमें पूरे मतलब भगोने में जितने अंडे मैंने उबालने के लिए रखे थे उतने ही अंडे उबल कर मुझे मतलब मिल गए हैं, मतलब एक भी अंडा फूटा नहीं है और ना ही एक भी अंडा ख़राब हुआ है। तो देखिएगा कितना ही ज़्यादा बिल्कुल मतलब पूरा साबुत अंडा है, कोई भी अंडा नहीं फूटा है। और सारे अंडे मुझे बिल्कुल जितने मैंने सोलह सत्रह अंडे रखे थे और बिल्कुल सारे के सारे मुझे इस तरीके से मिल गए हैं। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना। तो चलिएगा चलते हैं अब नेक्स्ट टिप एंड ट्रिक की तरफ।
तो देखिएगा, जब ना हम ना अंडे मतलब तलते हैं सब्ज़ी बनाने से पहले तो क्या होता है, अंडे फट भी जाता है और कभी कभी हमारा मतलब मुँह भी जल जाता है, जैसे हाथ भी जल जाता है। तो अंडे को तलते वक्त ना आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि या तो आपके पास जो हम चाउमीन खाते हैं वो फॉक जो होता है या तो वो हो आपके पास, या फिर चक्कू हो ना, तो इस तरीके से आपको ना इस तरीके से गोद के ना मतलब सारे अंडों को वो करना है, तलना है। तो इससे क्या होगा, इससे ना ना ही तो मतलब तेल उछाला मारेगा, ना ही छींटे आएँगे आपकी तरफ, और अंडे जो है ना बिल्कुल अच्छी तरीके से तल भी जाते हैं और अंडा फटता भी नहीं। तो अगर अच्छी लगी हो टिप्स एंड ट्रिक्स तो मेरी लाइक एंड शेयर कर देना। चलिए चलते हैं नेक्स्ट टिप एंड ट्रिक की तरफ। तो देखिएगा ये मैंने जो नॉर्मली ना आलू लिए हैं, मतलब कभी-कभी ना हमें ऐसा होता है सुबह सुबह जैसे बच्चों का लंच बनाना होता है, फिर किसी का भी लंच बनाना होता है, तो आलू ने एकदम से उबाल उबालते जैसे हम निकालते हैं उबालने के बाद तो बहुत गर्म-गर्म होते हैं। तो आप इस तरीके का ना जो मूसली होती है ना अदरक कूटने वाली, आप इस तरीके से लीजिए और इस तरीके से इसका कचूमर निकाल दीजिए। इससे क्या होगा, आपका काम भी हो जाएगा और बहुत ज़्यादा ईजी तरीके से हो जाता है काम। और अगर ये भी नहीं है ना तो नॉर्मली ग्लास तो होता ही है पानी पीने वाला, तो आप इस तरीके से इसको आराम से फोड़ सकते हैं, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है बहुत जल्दी होती है और गरम-गरम आलू ना हमें एकदम से फोड़ने पड़ते हैं, और जैसे सब्जी बनानी होती है कभी-कभी, तो इस तरीके से ना आप एकदम से आपका काम एकदम से मतलब इसे ऐसे लगते हैं तीस से चालीस सेकंड लगते हैं और आलू जो है अच्छी तरीके से मैश भी हो जाते हैं और आपका पैसा भी बच गया, आपको मैशर लाने की भी ज़रूरत नहीं, मैशर तो आपके घर में खुद ही है, आप इस तरीके से ग्लास से भी कर सकते हैं। तो अगर अच्छी लगी हो tip and trick like and share ज़रूर कर देना। चलते हैं नेक्स्ट टिप एंड ट्रिक की तरफ। तो देखिएगा नॉर्मली ना जैसे आपके घर में दूध या फिर दही आता है, तो इस तरीके के ना वो जो दूध जो दूधिए जो होते हैं ना वो बहुत मतलब टाइट करके वो लगाते हैं, तो इतनी ज़्यादा परेशानी हो जाती है ना कभी-कभी तो इसे खोलने में कि नखून में भी ना चोट लग जाती है एकदम से, हाथ में भी। तो आप ना इस तरीके से खोलिएगा, इस तरीके से ना मतलब धार वाला चाकू आता है, तो इसको ना आप इस तरीके से ना मतलब इस पर रगड़ दें या तो, और अगर इस तरीके से भी नहीं होता है ना आपसे तो इस तरीके से मतलब पहले तो इसी तरीके से कोशिश कीजिएगा, मतलब हाथ पे ना लगे, थोड़ा सा हाथ को बचा कर ही आपको करना है। तो चलिएगा इस तरीके से अगर आपसे नहीं होता है तो आप इस तरीके से देखिएगा, इसके ना बीच में इस तरीके से एक, एक उंगली डालकर ना और इस तरीके से इसके अंदर चाकू डालकर और इस रबड़ को ना एक काट देना है। और जहाँ एक बार ना इसकी रबड़ रबड़ जहाँ से कट जाएगी ना तो फिर रबड़ जो जितनी भी लपेटा मारी हुई है ना वो अच्छी तरीके से खुल जाती है। तो देखिएगा मैं आपको खोल के दिखा देती हूँ कि रबड़ जो है अच्छी तरीके से खुल गई है। तो ये देखिएगा एकदम से खुल गई है। तो अगर अच्छी लगी हो tips and tricks like and share कर देना। तो चलिएगा चलते हैं नेक्स्ट टिप एंड ट्रिक की तरफ। अरे मिर्च काटना तो इतना ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट है ना कि अगर मिर्च काट के ना मुंह पे अगर हाथ लगा लिए तो इतना मुंह में से आग निकलती है कि बस जैसे मुंह को ना बिल्कुल बर्फ़ के अंदर या फ्रीजर के अंदर काट के रख दो। तो देखिएगा इस तरीके से ना अगर जैसे आप मिर्च काटें तो वैसे तो हमें मिर्च ना वैसे काटनी चाहिए, कैंची आती है नॉर्मली, आप अलग से रसोई के लिए कैंची रख सकते हैं तो आप उस तरह उससे भी काट सकते हैं। और उससे क्या होता है, हमारे ना हाथ बहुत दूर रहते हैं। तो अगर जैसे नॉर्मली बहुत सी मिडिल क्लास के घर में कैंची नहीं लग, नहीं करते हैं, नहीं काटते हैं कैंची से, तो आप इस तरीके से अगर चाकू से भी काटते हैं ना तो ये करिएगा कि ना थोड़ा सा ना सरसों का तेल ले लें अपने हाथ में और इस तरीके से ना मतलब रगड़ लीजिए अपने हाथों में। तो इससे क्या होगा, आपके जो हाथों में अगर जलन मचेगी ना तो वो बिल्कुल ही छूमंतर हो जाएगी। और इस टिप को ना आप अपने घर में ज़रूर से ज़रूर यूज़ करके देखना कि बिल्कुल भी ना मतलब हाथ में ना ही जलन मचती है, ना ही आपका हाथ कहीं लग जाएगा ना ना ही वहाँ पर मचेगी आपके जलन। तो अगर अच्छी लगी हो ये टिप ना तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करके जाना। तो चलिएगा चलते हैं अब बिल्कुल नेक्स्ट टिप एंड ट्रिक की तरफ। बहुत ही ज़्यादा अच्छी टिप एंड ट्रिक्स हैं ये। तो देखिएगा अब मैं आपको ना जैसे बिरयानी मसाला हो, बिरयानी में डालना हो या फिर गरम मसाला हो, वो आप इस तरीके से बना सकते हैं घर में रखे, घर में रखे हुए सामानों से ही। तो ये देखिएगा मैं ना इसके अंदर काली वाली जो मिर्च होती है ना, मैंने वो डाल दी है तीन चम्मच, आधा ना मैंने इसके अंदर जायफल डाल दिया है और चार से पाँच मैंने इसके अंदर जावित्री के फूल डाल दिए हैं और तीन से चार मैंने ना इसके अंदर वो डाल दिए हैं जो बड़ी वाली इलायची आती है ना वो, और पाँच से छः मैंने इसके अंदर ना ये डाल दिए हैं, मतलब ये जो होती है नॉर्मली ये होती हैं दालचीनी होती है, और आठ से दस मतलब एक चम्मच के करीब मैंने इसके अंदर लौंग डाल दिया और दो चम्मच मैंने इसके अंदर नॉर्मली जीरा आता है ना, ये मैंने वो डाल दिया है तीन चम्मच मैंने इसके अंदर। तो पता है आप ना इस मसाले को ना चाय में भी यूज़ कर सकते हैं, पर चाय में आप इस तरीके से यूज़ करना कि चाय में ना ये मसाला बिल्कुल इस मतलब ऐसे डालना पिंच से, मतलब उंगली से उठाकर, जैसे तीन से चार पिंच डाल दिया, इस तरीके से डालना। ये नहीं है कि आपने चम्मच भर के डाल लिया तो ऐसा बन जाएगा, बिल्कुल गर्म मसाले की चाय बना ली है। तो आप इस मसाले को ना बिरयानी में भी डाल सकते हैं, सब्जी का टेस्ट बढ़ाने में भी डाल सकते हैं, या फिर आप पुलाव बनाओ तो उसमें डाल सकते हैं, चाय में भी डाल सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना। तो चलिएगा मिलते हैं वो आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए bye bye and take care.